Hello friends, welcome to my channel. आप सबका मैं स्वागत करती हूँ अपने चैनल Mast Family Vlogs में। तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब तो आप देख सकते हैं कितने दिनों से, शायद तीन चार महीने तो होली होंगे, वहीं पे अटके हुए हैं, एक भी नहीं बढ़ता। पता नहीं क्या हो रहा है मेरे साथ में, मैं समझ नहीं पा रही हूँ। तो जो सामान कल लेके आए थे वो मैंने अभी निकाला है, क्योंकि मुझे चाहिए थी मूंग की दाल, वो नीचे थी। तो फिर मैंने सोचा चलिए सारा सामान निकाल लेते हैं, अभी रखा जाएगा, वैसे भी बरसात का मौसम है और सामान ऐसे बाहर छोड़ देंगे तो पता नहीं इसमें क्या हो जाए। तो इसी वजह से बस अभी इसको भी सिंगवा लेंगे, पेटी में रखते हैं हम एक्स्ट्रा सामान, और जो किचन का है वो मैं किचन में रख दूँगी। एक बार में बोल देना है नमकीन इतनी बड़ी और बिस्कुट इतने से। और रख के कहाँ जाएंगे? ये है चावल, ये भी चावल,
ये हींग,
देवड़ी के तो देवड़ी क्या मुनाफा का डब्बा लाए पहले
ये मुनक्का का डब्बा है, डब्बा।
मुनाफा। अभी मैं बैठ गई हूँ कट्टा पकड़ के, सारा ही खाली करना पड़ेगा, ऊपर तक भरा हुआ है सामान से। ये सारा सामान किचन का ही है, तो मैं इसको रिता लेती हूँ। वैसे मेरी वीडियो जा चुकी थी, पर इसमें थोड़ा सा म्यूजिक बज रहा था तो कॉपीराइट आ चुका है, इसी वजह से मुझे अभी दोबारा अपलोड करनी पड़ेगी वीडियो। काफ़ी दिनों तक का राशन आ चुका है, तो मैं अभी देख रही थी जो किचन का सामान था वो इधर निकाल ली हूँ अलग, और जो मैं मुझे पेटी में रखना है वो इधर कुर्सी पे रख दिया है। हार्पिक छोटा मैंने ऊपर के लिए मंगवाया है, नीचे का तो अभी रह रहा है बहुत सारा। अभी तो डिब्बे भी देखने पड़ेंगे कौन से खाली हैं कौन से नहीं। मैं सोच रही हूँ किचन की क्लीनिंग करूँगी तो सारे डब्बे धुलेंगे, और अभी धोने का कुछ फ़ायदा भी नहीं है, ऐसी धूप निकल रही है, बारिश का मौसम चल रहा है, कभी भी बारिश आ जाती है, और आज भी पूरा दिन ही हो गया बारिश का। अभी तो वैसे बंद है फ़िलहाल के लिए तो, पर पता कुछ नहीं बारिश का कब मौसम बन जाए। तो सारा सामान बाहर आ चुका है, थोड़ा बहुत ही रह रहा है। अब की बार मैंने ये वाला सर्फ मंगवाया है, पहले व्हील का आता था, अब की बार ये वाला आया है। तो दो पैकेट आए हैं इसके भी, काफ़ी दिनों तक चलेगा ये, और इसमें से अच्छी स्मेल आती है, इस वजह से मंगवाया मैंने इस बार ये वाला। नमक के भी दो पैकेट आए हैं, गांव में से मंगवाया था, वो बहुत ही बेकार है, बिल्कुल भी लगता ही नहीं सब्जी में, कितना भी डाल लो चाहे फीकी लगती है सब्जी।
सबसे पहले मैंने मिश्री और मखाने ही लिखे थे कान्हा जी के, क्योंकि फिर भूल जाते हैं और अब ख़त्म भी हो रहे थे मखाने उनके तो वो भी आ चुके हैं, नहीं तो फिर भूल जाते हैं और पापा जी फिर डांटते हमें कि आधा सामान लिखते हो और आधा नहीं। और यहाँ पे फिर मिलना मुश्किल हो जाता है, गाँव में यहाँ पे कुछ नहीं मिल सकता। यहाँ पे तो बस बच्चों के खाने पीने की चीज़ें मिलती हैं, बाकी कुछ नहीं मिलता। तो अभी सारा सामान कुछ तो रख दिया, कुछ यहीं पे रखा हुआ है। फिर मैं दाल भिगोने के लिए चले गई थी तो अभी मम्मी रिता रही है इन्हें, चावल रिता रही है सबसे पहले। हल्दी हमारी पहले भी रखी हुई थी, आधा सामान तो ऐसा होता है कि हम चेक नहीं करते, वो दो दो बार आ जाता है। तो हल्दी दो, दूसरी बार भी आ गई, एक बार पहले मंगवाई थी।
Hello friends, welcome to my channel. कैसे हो आप सभी? आप सभी ठीक ठाक होंगे। वीडियो मैंने कोई टाइम नहीं है आज, तो बस अभी से शुरू की है। किचन का जो सामान आया था वो रिताया है सारा, कट्टे में से बाहर निकाला है, क्योंकि मुझे चाहिए थी मूंग की दाल बनाने के लिए और फिर वो थी नीचे, तो इसी वजह से मुझे सामान निकालना पड़ा। और आज मैंने इसकी चेन ये चेंज कर दी, पहले काले रंग की थी, अब लाल रंग की डाल ली है। कैसी लग रही है लाल रंग की बताइएगा, काली ज़्यादा अच्छी लग रही थी कि ये अच्छी लग रही है ये बताइएगा। और दाल भिगो दिया बनाने के लिए, मूंग मसूर की और चने की, तीनों दाल मिक्स करके बनाऊंगी। और क्या बनाए बस कुछ नहीं कह सकते, गांव की हालत बहुत बुरी है। गांव में कोई भी चीज़ नहीं मिल सकती टाइम पे। अगर हम कुछ बनाना भी चाहें स्पेशल तो गांव में कुछ सामान नहीं मिलेगा उसको बनाने के लिए भी। तो फिर हम अपना जितना भी राशन होता है किचन का एक साथ ही मंगवा लेते हैं, क्योंकि यहाँ तो मिलने की कोई गुंजाइश ही नहीं होती। और मटर की चाट मैं सोच रही हूँ बहुत दिनों से कि आप सबके साथ में मटर की चाट की रेसिपी शेयर करूँ, पर पूरे मीरापुर में कहीं नहीं मिली। मैं गई थी जब मैंने पूछा था, जिससे हम अपना किचन का सामान लाते हैं उनसे, उनके यहाँ भी नहीं थी। कह रहे थे कि यहाँ हमारे यहाँ नहीं आती, बस चने आते हैं, चने दिखा रहे थे। मैंने कहा नहीं हमें तो मटर चाहिए चाट वाली। फिर मैं कह रही थी चाट वाले कहाँ से लाते हैं जब आपके यहाँ नहीं रहती, तो कह रहे हैं पता नहीं कहाँ से लाते हैं, पर हमारे पास में नहीं है। क्योंकि मुझे एक सब्सक्राइब का कमेंट आया था काफ़ी दिनों पहले कि दीदी मटर की चाट की रेसिपी शेयर करना, और तब से मैं कोशिश में हूँ पर मटर कहीं नहीं मिलती। देखती हूँ एक बार अपने घर ट्राई करवाऊँगी, मेरा भाई कोथली लेके आएगा तो उससे और कुछ होंगी अपनी मार्केट में, अगर वहाँ मिल जाए तो वहीं से मंगवा लूँगी। पर मेरे याद है अभी तक भी आपने मटर की चाट की रेसिपी मुझसे मांगी थी, तो मैं आपकी फरमाइश पूरी करने की पूरी पूरी कोशिश करूँगी। थोड़ा सा इंतज़ार कीजिए। आप भी सोच रहे हैं कि ये तो भूल भाल गई, मैंने इनसे कितने दिन पहले कहा था, भूली मैं कुछ नहीं हूँ, मेरे अभी भी याद है। तो बस पता नहीं, देखते हैं, मैं ट्राई करके देखूँगी एक बार वहाँ भी और यहाँ पे भी, एक दो और दुकान पे देखूँगी पूछ के, अगर मिल गई तो। तो चलिए पहले मैं दाल रख दूँ बनने के लिए, लेट हो जाएगा नहीं तो काफ़ी देर में बनेगी ये। अभी भिगोई है ना, तो चने की दाल, चने की दाल थोड़ा लेट में गलती है, वो टाइम लेती है गलने के लिए, तो अभी रख देती हूँ मैं उसको।
तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आ गई मेरी आज सुबह की। आज सुबह से मैंने अपनी वीडियो शुरू कर ली थी। मम्मी कर रही है अपनी पूजा करने की तैयारी। नंदलाल जी को स्नान भी करा दिया है। अभी पहले पूजा करेंगी। सबसे पहले तो नहा धो के मंदिर गई थी जल चढ़ाने के लिए। उसके बाद अभी कान्हा जी को भी तैयार कर दिया। मैंने भी बस अभी मम्मी और पापा जी की चाय दी थी सुबह पाँच बजे उठ के। उसके बाद बादाम और अखरोट भी पापा जी सुबह ही ले लेते हैं, वो दिए थे। और फिर झाड़ू लगाई है सारे में, कुछ बर्तन भी थे सुबह के, वो साफ़ किए हैं। मोनिका भी अपने उसमें लग गई है नाश्ते पानी की तैयारी में, नाश्ता बना रही है। अभी तो आटा बना रही है, उसके बाद नाश्ता बनाएंगे क्योंकि अभी पापा जी भी खेत में गए हुए हैं, मम्मी पूजा कर रही है और मैं अभी जा रही हूँ नीचे झाड़ू लगाने के लिए। बच्चे अभी सोए हुए हैं, लक्की और किट्टू तो उठ के आ भी गए थे नीचे से। उसके बाद फिर अभी अक्की भी सोया हुआ था, जिया भी उन्हीं के पास में, वो भी सोए हुए हैं। चारों बच्चे सोए हुए हैं, कोई सा भी नहीं उठा अभी तक। तो बस मम्मी भी अभी पूजा कर रही हैं और हम भी अपने अपने काम में लग जाते हैं। सुबह का काम जितना जल्दी हो सके ख़त्म कर लेना चाहिए, नहीं तो गर्मी का कुछ पता नहीं कितनी बढ़ जाए। वैसे तो अभी धूप नहीं है, कल तो पूरा दिन ही बारिश हुई। कल तो शाम के टाइम ही रुकी थी बारिश, नहीं तो पूरा दिन बस ऐसे ही रहा कल का। तो चलिए मैं झाड़ू लगा लेती हूँ।
गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, चलिए झाड़ू लगाते हैं।
जिन्ने में भी मैं सुबह को ही झाड़ू लगा लेती हूँ, जब ऊपर से जाती हूँ तो इसमें झाड़ू लगा के साथ के साथ ही ले जाती हूँ, नहीं तो फिर अगर सुबह को ना लगे तो पूरा दिन ऐसे ही चला जाता है, फिर याद ही नहीं रहता जिन्ने में सकेरना। तो बस अभी यहाँ पे झाड़ू लगाने के बाद फिर नीचे भी लगानी है सारे में, और बाकी का काम तो आके देखूँगी। पहले तो मैं झाड़ू लगा के आने के बाद नहा के पूजा करती हूँ, उसके बाद होता है जो भी काम होता है मेरा। तो आज मैं सुबह से ही अपना रूटीन शेयर कर रही हूँ, देखते हैं कहाँ तक वीडियो पहुँच पाती है। वैसे भी जो मैं कैमरा उठा लूँ तो बन ही जाती है, नहीं तो बस फिर पूरा दिन ऐसे ही चला जाता है काम काम के चक्कर में भूल ही रहती हूँ मैं वीडियो के बारे में। वैसे भी मन कम ही लगता है वीडियो बनाने में, जब मेरे जितने सब्सक्राइब हैं वो उतना भी नहीं देखते, तो फिर मैं हार सी जाती हूँ। ऐसा लगता है कि बस मैं थक हार के बैठ ही जाऊँ, पर कोई नहीं, कभी उतार चढ़ाव तो चलते ही रहते हैं लाइफ में। और वैसे भी कल से मैं टेंशन में हूँ, क्योंकि मैं अक्की के पापा गए थे जब पथरी निकलवाने के लिए, उनकी पथरी निकल गई थी, दो तो निकल चुकी हैं पर एक अभी भी रह रही है और उनके दर्द भी हो रहा था। आज उन्होंने अल्ट्रासाउंड भी करवाया, इसमें आई है एक पथरी। तो अभी क्लीनिंग कर लेते हैं रूम की। और जिया भी बाल बाल बची है कल, उसकी भी कल पता नहीं क्या हो जाता, बड़ी मुश्किल से जान बच पाई है। कल उसको बिजली का झटका लगा है बहुत ज़ोर से, नीचे थी, नीचे एलसीडी के तार पता नहीं क्या कर रही थी कि वो हिल रहा था, डिश का तार उसको हिला रही थी, उसको बहुत ज़ोर से करंट लगा कल, तो जान बाल बाल बची है उसकी। पता नहीं क्या चल रहा है लाइफ में, समझ ही नहीं आ रहा कुछ भी। तो अभी मैंने बेड को तो अच्छे से साफ़ कर दिया है और ये खिड़की भी साफ़ कर दिया है। बारिश का पानी आता है उधर से, जब झाग आती है बारिश में वो आती है फुहार सी, तो उसके छिंटे से लगे जाते हैं शीशे पे, वो मैंने साफ़ कर दिए हैं अच्छे से। और यहाँ भी मैं, वैसे तो धूल बहुत कम आ रही है बारिश के मौसम में, धूल बहुत कम आती है।
पर धूल की जगह ऐसी सी सिल्लन आ जाती है, जैसे कि ओस पड़ती है हरे हरे पौधों पे ओस जमी रहती है, इस तरह का हो जाता है, कुछ फुई फुई सी लग जाती है सारे सामान में। तो बस अभी मैं इनको अच्छे से साफ़ कर लेती हूँ। दीवार में भी ऐसा लग रहा है जैसे कि पानी आ रहा हो, पता नहीं क्यों होता है बरसात में ऐसा। मेरा ऐसा मन कर रहा है कि सारे में सूरज को घुमा दूँ, जिससे कि सारे में सूख जाए, पहले जैसा हो जाए। धूप से ही हो सकता है। गद्दे भी ऐसे लगते हैं जैसे कि पानी में भीग रहे हैं, सिल्लन सी आ रही है पूरे उसमें सामान में भी और घर में भी, पता नहीं।
ये देखिए फ्रेंड्स, ट्राइपॉड पे भी मुझे <laughs> मास्क लगाना पड़ रहा है, मास्क, क्योंकि इसमें फ़ोन रुकता ही नहीं, नीचे गिर जाता है, इसी के सहारे से रुका रहता है, ये भी नीचे गिर गया।
आज धूप निकल रही है, वैसे ज़्यादा तेज़ नहीं निकल रही, हल्की हल्की सी निकल रही है, तो इसी वजह से मैं आज क्लीनिंग में लगी हुई हूँ। कल तो बारिश थी, कुछ भी नहीं कर पाए कल तो। तो इस दीवार पे काफ़ी दिनों से देख रही हूँ मैं, काई लग रही है और सोच रही थी कि कैसे साफ़ करूँ। आज मैं स्टील के जूने से लग गई हूँ, ऐसे ही पानी नहीं डाला मैंने, ऐसे ही सूखी खुरच रही हूँ और सारी काई उतर चुकी है। इससे अच्छा हो गया है दीवार, इसमें गड्ढे से तो ये पहले से ही हैं। तो जो भी काई थी वो मैंने छुटा दी है स्टील के जूने से। चूल्हा हमारा फुटा हुआ यहीं पे रखा हुआ है अभी, उसको भी उठाऊंगी यहाँ से, अच्छा नहीं लगता फुटा हुआ चूल्हा यहाँ पे। दो दिन से बारिश हो रही थी, इसी वजह से मैंने यहाँ से उसे नहीं उठाया, फिर कहाँ रखते, सारे में बारिश पड़ रही है और मिट्टी घुल घुल के जाती। तो अभी उसको मैं नीचे रखाऊंगी यहाँ से उठा के। काई तो सारी मैंने स्टील के जूने से साफ़ कर दी है, अभी मुझे देख रही हूँ वो भी करनी है साफ़। टाइल्स टाइल्स भी गंदी हो रही है, बारिश में तो और भी बुरा हाल हो जाता है सारे घर में। तो अभी मैं ये करने के बाद टाइल्स साफ़ करूँगी, पोछा भी रह रहा है, अभी पोछा भी लगाना है मुझे। कपड़े तो आज धुले नहीं क्योंकि बृहस्पतिवार है। और अभी नीचे जो काई पड़ी हुई है उसको झाड़ू से साफ़ करके उठा लेती हूँ यहाँ से। उसके बाद चूल्हा उठा के यहाँ पे धोना भी है, धोना पड़ेगा थोड़ा सा पानी डाल के। चूल्हा तो बहुत वज़न है इसमें, मैं सोच रही हूँ कैसे जाएगा नीचे। एक काम करती हूँ, इसको कट्टे में भर के तब रख के आऊँगी इसे नीचे। चूल्हे में दरार तो काफ़ी दिन पहले आ रही थी, पर ये एकदम से ही फूट गया। जब फूटा तो इसका पता ही नहीं चला। इसके ऊपर पतीली रखी हुई थी, वो भी नीचे गिर गई धड़ाम दे से। <laughs> और ये उपला यहाँ पे रखा हुआ था, मैंने इसका ध्यान नहीं किया, कपड़े धुले थे तब सारा गिल्ला हो गया ये। इसको भी धूप में रखना पड़ेगा, वैसे ही उपले कम है। मम्मी तो कह ही रही थी कि दूसरा चूल्हा बनाएंगे, बड़ा सा चौड़ा सा, जिस पे अच्छे से मावा भी निकल जाए। और ये उससे पहले ही फूट गया कि चलो हम चलते हैं, नया रखा जाएगा यहाँ पे।
कुछ दिन तो यहाँ पे छीद रहेगी, भीड़ सी रहती है चूल्हा रखने से तो अब यहाँ पे बहुत ही खुला खुला सा रहेगा। अच्छा लगेगा जब मैं कपड़े धोऊँगी, यहाँ पे आराम से धुल जाया करेगा। चूल्हा हटा के धोने में बहुत मुश्किल होती थी यहाँ पे। तो अब यहाँ पे मैं क्लीन कर देती हूँ। मिट्टी तो मैंने साफ़ कर दी है, पानी डाल के वाइपर भी लगा दिया, एक बार पोछा लगा दूँगी। इस वीडियो को भी यहीं पे एंड कर रही हूँ। अगर आप सबको पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब और मुझे कमेंट भी। कहती तो मैं रोज़ ही हूँ, पर पता नहीं, वो तो आप सब पे ही निर्भर है। Bye bye.